नमस्कार हिंदुस्तान। दोस्तों, आज इस वीडियो में बात कर रहे हैं हम स्पाइसेस manufacturing की, और इस वीडियो को शुरू कर रहा हूं मैं इस टैग के साथ में कि मसाला manufacturing बिजनेस आपको नहीं करना चाहिए, आप लॉस में जा सकते हो, आप बर्बाद हो सकते हो। और मैं ये जो कह रहा हूं ये तथ्य के आधार पे कह रहा हूं, जो आगे मैं आपको वीडियोज में बताऊंगा। दोस्तों, मैं आज ओपनली कह रहा हूं इस वीडियो के माध्यम से कि आपको manufacturing नहीं करनी चाहिए। कारण, और manufacturing अगर आप नहीं करते हो तो उसके अलावा आपके पास में क्या सॉल्यूशन है, आज वो आपको मैं एक सस्ता सॉल्यूशन भी दूंगा। यानी जहां पे manufacturing में कम से कम 5 से 10 लाख रुपए का एक इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, उसके अलावा सिर्फ 50,000 रुपए में आप अपने brand के साथ में मार्केट में जा सकते हो। आज कंप्लीट स्टेप टू स्टेप आपको सारी चीजें बताएंगे जिससे आप अपने बिजनेस को शुरू कर सकते हो। सबसे पहले तो एक जो सबसे बड़ा भ्रम मसाले के अंदर बहुत सारे लोगों को है कि अगर वो मैन्युफैक्चरर हैं तो वो बहुत ज्यादा एक्सपोर्ट कर सकते हैं, अगर वो मैन्युफैक्चरर हैं तो एक्सपोर्टर्स उनसे ज्यादा कनेक्ट होंगे, जबकि ये सब भ्रम है। और आज इस वीडियो के माध्यम से उन्हीं भ्रम को खत्म करने आया हूं, यानी प्रॉब्लम प्लस सॉल्यूशन आज आपको दोनों मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार हिंदुस्तान, मैं Chetan Kumar Verma, international biz consultant, Exim business advisor, YouTube channel पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, किसी भी manufacturing प्रोसेस के अंदर बहुत सारे एट्रीब्यूट्स होते हैं। खास करके हम अगर स्पाइसेस manufacturing की बात करें तो सबसे पहले आपको एक प्लांट चाहिए। अगर आप छोटा प्लांट भी लगाते हो तो आपको प्लांट चाहिए, प्लांट के अंदर मशीनरीज चाहिए, मशीनरीज होने के बाद में आपको प्रोक्योरमेंट करना होगा बहुत सारे प्रोडक्ट्स का। प्रोक्योरमेंट करने के बाद में आपको उन मशीनरीज पे काम करने के लिए लेबर चाहिए, packaging प्रोसेसिंग सिस्टम चाहिए, यानी मशीनरीज लेवल भी अलग-अलग होगा। और यहां पे मसालों के अंदर आपको पता है कि एक या दो प्रोडक्ट्स नहीं होते हैं, different different kind of products होते हैं, तो उसके अंदर भी आपको उतनी वैरायटीज बनानी पड़ेगी। और सबसे लास्ट में अगर pouch packaging या packaging प्रोसेस पे हम जाते हैं तो वहां पे भी एक अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट होता है। तो अगर आप कोई सैड या कुछ भी अगर आप कोई जगह लेके छोटी सी यूनिट भी शुरू करते हो तो एक नॉर्मल मैनुअल मशीनरीज के साथ में अगर आप pouch packaging में भी जाते हो तब भी कम से कम आपको 5 से 8 लाख रुपए का इनिशियल, इनिशियल इन्वेस्टमेंट होता है विथ प्रोक्योरमेंट।
जो अपने आप में एक स्टार्टअप के लिए बहुत बड़ा हर्डल है। लेकिन यहां पे ये मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि जिनके पास में इनिशियल सेटअप नहीं है, जो स्टार्टअप है जो अभी स्टार्ट करना चाहते हैं, और अगर आपके पास में 10 लाख रुपए हैं, आपने अगर 8 लाख रुपए अपने manufacturing सेटअप में डाल दिए, तो आपके पास में आपकी जो मार्जिनल वैल्यू होगी या फिर आपका जो एक मार्जिनल फंड होगा वो यहां पे बहुत शॉर्ट फंड आपके पास में बचेगा, जो आपको उस बिजनेस को कंटिन्यू करने के अंदर उतना हेल्पफुल नहीं होगा। manufacturing होने के बाद में जो सबसे बड़ा हर्डल आएगा वो है मार्केट का कंपटीशन, उसे बीट कर पाना। मार्केट कंपटीशन को बीट करने के लिए आपको मार्केटिंग पार्ट के ऊपर काम करना पड़ेगा, जो खुद अपने आप में एक सबसे बड़ा हर्डल माना जाता है। उसके लिए भी आपको इन्वेस्टमेंट चाहिए, या फिर डिस्ट्रीब्यूटर बनाओ। ऑफलाइन मोड में जब जाते हैं तो डिस्ट्रीब्यूटर्स बनाओ, होलसेलर बनाओ, फिर वो रिटेलर तक माल पहुंचेगा। Credit policies, lot of things available in this field. इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि अगर manufacturing करने को आप जाते हो इस प्रोसेस सिस्टम में तो आप नुकसान में जा सकते हो, बर्बाद हो सकते हो, क्योंकि इतना सब करने के साथ में आपको मैनेजमेंट प्रोसेस समझ में आना चाहिए, आपको प्रोडक्ट की आर एन डी समझ में आनी चाहिए, आपको रेसिपीज डेवलप करनी पड़ती हैं, आपको कंटिन्यू आर एन डी पे लगा रहना पड़ता है अपने प्रोडक्ट की टेस्टिंग के लिए। अब ये तो है प्रॉब्लम पार्ट। अब इस प्रॉब्लम के अंदर अगर हम इनिशियल सेटअप पकड़ रहे हैं कि कम से कम 8 लाख रुपए, 10 लाख रुपए अगर आपको manufacturing सेटअप के लिए चाहिए, एक अच्छे सस्टेनेबल सेटअप के लिए, तो उसका सॉल्यूशन क्या है? जी हां दोस्तों, बिना manufacturing भी आप एज एन मैन्युफैक्चरर आप मार्केट में अपना मटेरियल सेल कर सकते हो। बिना manufacturing भी एज एन brand ओनर आप अपने प्रोडक्ट को अपने brand के साथ में मार्केट में ला सकते हो। बिना मैन्युफैक्चरर बने भी आप अपनी packaging के साथ में मार्केट में आ सकते हो और इन लोगों से आगे जा सकते हो। दोस्तों अगर आपको इस थ्योरी को समझना हो तो एक बार सिर्फ 2 मिनट के लिए जियो के लिए सोच के देखिएगा। यहां पे बहुत सारे उनके कॉम्पिटिटर थे उस समय पे, चाहे वो आइडिया हो, बीएसएनएल हो, वोडाफोन हो, जो भी हो, एयरटेल वगैरह जो भी थे। जियो एकदम सेपरेटली आया, उसने अपनी खुद की मार्केटिंग स्ट्रेटेजी बनाई और देखते ही देखते वो मार्केट का किंग बन गया। The same thing is here. Product नहीं बिकता है, कभी भी जरूरत बिकती है। अगर उस प्रोडक्ट की जरूरत आप क्रिएट कर पाते हो तो आपको प्रोडक्ट बेचने की जरूरत नहीं है। लोगों को नीड की समझ, आपको सिर्फ लोगों की जरूरत को समझना है। जहां जरूरत है वहां पे आपका प्रोडक्ट अपने आप बिक जाएगा।
अब जब manufacturing प्रोसेस इतना भारी है, सब कुछ इतना ज्यादा है, तो आप पूछोगे सर इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका सॉल्यूशन है third party manufacturing. Third party manufacturing मतलब आप, आप आपके पास में आपका बिजनेस स्ट्रक्चर है, आपके पास में अपना एक brand है, आपके पास में अपनी सिर्फ मार्केटिंग जो टूल्स होते हैं वो आपने अवेलेबल करवा रखे हैं, नथिंग एल्स, उससे ज्यादा आपको कुछ नहीं चाहिए। आपके प्रोडक्ट का डेवलपमेंट जो मैन्युफैक्चरर है वही करके देंगे, आपकी packaging मैन्युफैक्चरर ही करके देगा, आपके लिए आर एन डी मैन्युफैक्चरर ही करेगा, आपके लिए प्रोसेस प्रोक्योरमेंट मैन्युफैक्चरर ही करेगा। यानी एक तरीके से अगर आप देखो तो ये आउटसोर्सिंग वाला काम हो गया। आप प्लांट चालू करने के बाद में भी प्रोक्योरमेंट के बाद में क्लीनिंग एंड सॉर्टिंग प्रोसेस के लिए हम आउटसोर्स करने के लिए मटेरियल को बाहर भेजना पड़ता है अगर आपके पास में वो मशीनरीज नहीं है। इवन अगर आपके पास में packaging यूनिट नहीं है तो आपको packaging के लिए भी मटेरियल बाहर भेजना है। तो कहीं ना कहीं पे स्टार्टिंग में आप कॉम्प्रोमाइज करते हो, कहीं ना कहीं पे स्टार्टिंग में आप आउटसोर्सिंग को यूज करते हो। तो क्यों ना ये जो manufacturing का पूरा प्रोसेस है इसे पूरा का पूरा ही आउटसोर्सिंग कर दिया जाए। किसी भी एक अच्छे मैन्युफैक्चरर के साथ में आप सोर्सिंग कर सकते हो, उसके साथ में एग्रीमेंट पे जा सकते हो और अपने brand के अंदर आपको जैसी रेसिपी चाहिए या आपके डिस्ट्रिक्ट के ऊपर या आपके स्टेट में या आपको जैसा प्रोडक्ट का टेस्ट चाहिए वैसा टेस्ट आप डेवलप करवा के आप डायरेक्टली मार्केट में एंटर हो सकते हो। तो आपका इनिशियल पूरा का पूरा जितना आपका इन्वेस्टमेंट था वो बच गया। अब इस इन्वेस्टमेंट को कैसे यूज करना है, packaging का सॉल्यूशन क्या है, ये ऑलरेडी लास्ट के बहुत सारे वीडियोस में मैंने बताया है। और इसके अलावा अगर आपको और ज्यादा डेप्थ में थर्ड पार्टी manufacturing कॉन्सेप्ट को समझना हो कि कैसे आप मिनिमम इन्वेस्टमेंट के ऊपर अपने प्रोडक्ट को डोमेस्टिक मार्केट में ला सकते हो और डोमेस्टिक मार्केट से इंटरनेशनल मार्केट में लेके जा सकते हो, तो नासिक के अंदर हमारा वन डे का सेमिनार होता है इसी चीज के ऊपर, मसाला manufacturing as an third party manufacturing concept के ऊपर, जहां पे आपको पूरा manufacturing विजिट करवाया जाता है, पूरा प्रोसेस समझाया जाता है। आपके लिए जो सबसे बड़ा हर्डल है एक वेरीफाइड मैन्युफैक्चरर का जो सोर्सिंग पॉइंट है वो आपको प्रोवाइड किया जाता है इकोसिस्टम के अंदर, आपको packaging का सॉल्यूशन दिया जाता है और उसके साथ में आपको एक्सपोर्ट के लिए तैयार किया जाता है कि किस तरीके से इजी वे के अंदर आप अपने प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट कर सकते हो, वो भी विदाउट manufacturing. ये प्रोग्राम हमारा नासिक में रहता है, वन डे का सेमिनार है, जून के अंदर भी हम लोग कर रहे हैं, जुलाई में भी होगा, आगे ये हर महीने होते रहता है। तो अगर अभी आप सीखना चाहते हो, अगर अभी आप ये समझना चाहते हो कि कैसे आप थर्ड पार्टी manufacturing को और अच्छे से समझ के आगे लेके जा सकते हो, तो आइए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फॉर्म फिल कीजिए, हमारी टीम के पास में से आपके पास में कॉल आएगा, आपको पूरा प्रोसेस समझाया जाएगा। अदरवाइज ऑन स्क्रीन जो नंबर देख रहे हैं उस पर कॉल कीजिए, सारी डिटेल लीजिए, अपनी सीट को बुक कीजिए, क्योंकि लिमिटेड सीट होती है। और इस बार यूके से भी हमारे पास में जो बायर है स्पाइसेस का वो डायरेक्टली नासिक में मिल रहे हैं। तो आइए मिलकर अपने बिजनेस को आगे बढ़ाते हैं। तो third party manufacturing process system जो होता है दोस्तों, थर्ड पार्टी के अंदर आपको कोई यूनिट नहीं चाहिए, कोई लेबर नहीं चाहिए, कोई आर एन डी नहीं चाहिए, कोई सिस्टम नहीं चाहिए। आपको सिर्फ अपने बिजनेस स्ट्रक्चर को डेवलप करना है। एक अच्छी कंपनी के लेवल के ऊपर आप एक कंपनी बनाइए, अपना एक brand बनाइए और अपनी ऑनलाइन अवेलेबिलिटी के ऊपर ध्यान दीजिए, क्योंकि जितना आपकी brand वैल्यू बढ़ेगी उतना आपकी डिमांड वैल्यू बढ़ेगी, और जितना आपका डिमांड होगा मार्केट में उतना आप अपने प्रोडक्ट को आउटसोर्स या प्रोक्योर करवा सकते हो बाहर से और अपनी ब्रांडिंग के अंदर आप बेच सकते हो। याद रखिए ओला के पास में अपनी कोई टैक्सी नहीं है, याद रखिए ओयो के पास में अपना कोई होटल नहीं है। ये सब आउटसोर्सिंग प्रोसेस के ऊपर क्रिएट होता है। अगर खुद का इनिशियल इन्वेस्टमेंट इतना लगाओगे तो फिर आपको मार्केटिंग के ऊपर सबसे ज्यादा जोर देना है दोस्तों। जो फंड आपका manufacturing का है उसे आप अपनी मार्केटिंग पे लगा दीजिए। इनिशियल फंड, छोटा फंड लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब आपकी एक brand वैल्यू क्रिएट हो जाएगी तो आप यकीन मानिए यही आपका जो मार्केटिंग फंड है वो आपके बिजनेस को डेवलप करेगा। इसी थर्ड पार्टी manufacturing कॉन्सेप्ट को, एक्सपोर्ट के कॉन्सेप्ट को अगर डेप्थ में समझना है तो आइए नासिक में आप और मैं मिलकर बात करते हैं। आइए नासिक में पूरी टीम के साथ में इकोसिस्टम को समझिए कि कैसे आप इजीली अपना मसाले का व्यापार विदाउट manufacturing शुरू कर सकते हो, वो भी आपके brand के साथ में, आपकी packaging में। आशा करता हूं वीडियो अच्छा लगा होगा। इससे पहले के जो मसाले के वीडियोज हैं उनमें काफी सॉल्यूशंस दिए हुए हैं, तो अगर आप नए हो तो वो वीडियो जरूर देखिएगा जो एग्जिस्टिंग वीडियोज हैं, ताकि आपका नॉलेज अपग्रेड हो, क्योंकि जब आपका नॉलेज अपग्रेड होगा तब आप अपने बिजनेस को आगे बढ़ा पाओगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ में। जय हिंद, जय भारत।